संध्या काल के समय लेटना नहीं चाहिए। दूसरा, संध्या काल के समय झूठा मुंह और खुले बाल किसी गर्भवती स्त्री को नहीं रखने चाहिए। दूसरा, किसी गर्भवती स्त्री को बिना बिछी हुई खाट पर कभी नहीं लेटना चाहिए, जिस पर कोई आसन वस्त्र नहीं बिछा हो। कुछ स्त्री के गुण हैं, जैसे वो कभी फूंक मारकर दिया नहीं बुझाती, सूर्य उदय के समय सोती हुई नहीं रहती, चलते समय उसके पाँव के धमक की आवाज नहीं होती। हमने कुछ स्त्रियों को देखा, जब वो चलती हैं तो उनके पाँव के धमक की आवाज़ होती है। जानते हो पाँव के धमक की आवाज़ किसके होती है? जिसकी ऊर्जा असुरगामी हो रही हो, निम्नगामी हो रही हो। इसीलिए उसके पाँव के, जब असुर लोग चलते हैं तो उनके पाँव के धमक की आवाज़ होती है। इसीलिए नारी को पायल पहनाई जाती थी, क्योंकि उसके पाँव की धमक नहीं होती तो वो जब कहीं से निकले तो कैसे पता चलेगा कि वो कहीं जा रही है, कहीं आ रही है। तो उसके पायल के नूपुर की आवाज़ होती है, जिससे नारी के चलने की सूचना प्राप्त होती है। तथापि उसके पाँव की धमक कभी नहीं होती। दूसरा, जो स्त्री होती है वो अपना झूठा कभी भी अपने पति को नहीं खिलाती। अगर कोई स्त्री अपने अपना झूठा अपने अपने पुरुष को खिलाती है तो ये उसकी आयु में कमी करता है। ये नारी के गुण हैं।